दोस्तों आपने थंबनेल देख करके ये तो पता लगा लिया है कि मैं वीडियो के अंदर क्या बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिस पर यदि आप क्लिक करेंगे और आप Photo edit करना चाहते हैं तो दोस्तों Photo बिना एडिट किए ही अपने आप एडिट हो जाएगी। बस आपको Photo सेलेक्ट करनी होती है कि आपको कौन सी Photo edit करनी है। दोस्तों जब आप सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको कुछ नहीं करना, Photo Automatic edit हो जाएगी। और दोस्तों आपने थंबनेल में देख रखा है कि Photo किस तरीके से एडिट होगी और दोस्तों आपको मज़ा आ जाएगा। इतना खतरनाक ऐप है दोस्तों। ये ऐप एक्चुअली ऐसा ऐप है कि आपने YouTube पर पहले कभी ऐसा देखा नहीं होगा कि बिना एडिट किए ही Automatic Photo edit हो जाती है। तो दोस्तों आपको क्या करना होता है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है और कमेंट में आप टेक्निकल पॉइंट लिख दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बस आपको ये करना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि वो कौन सा ऐप है जिस पर आप यदि Photo edit करना चाहते हैं और वो बिना एडिट किए ही यानी कि Automatic एडिट हो जाती है। तो दोस्तों हम उस ऐप पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम उस ऐप पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पर लोडिंग होने में समय लगता है थोड़ा सा। अब आपको क्या करना है, आपको बैक में जाना है और दोस्तों बैक में जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टाइल में Photo दिखेंगे। जैसे कि मैं कोई भी Photo ले लेता हूँ एक, तो मैं ये Photo इस पर क्लिक करता हूँ और दोस्तों यहाँ पर परमिशन mangega तो आप अलाउ कर दीजिएगा। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर अलाउ कर दिया है। तो आपको जो भी Photo सेलेक्ट करनी है तो आप नीचे अपनी गैलरी में से सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैं कोई भी Photo ले लेता हूँ, एक Photo ले लूँगा दोस्तों मैं यहाँ से। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कोई सी भी Photo लेकर के। तो दोस्तों आपको बस केवल Photo सेलेक्ट करनी है जो भी आपकी फेवरेट Photo है। तो मैं ये Photo ले लेता हूँ। और दोस्तों अब मेरे को यहाँ आप देखेंगे नीचे आपको एक तीर का साइन दिख रहा होगा ग्रीन कलर के सर्किल में, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा ऐड आता है, ये ऐड खत्म हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों Photo इस टाइम पर Automatic एडिट हो रही है। दोस्तों अब देख सकते हैं ऊपर प्रोसेसिंग आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर Photo अभी देखना बहुत शानदार तरीके से एडिट होगी और दोस्तों बहुत मज़ा आ जाएगा क्योंकि आपने पहले ऐसी वीडियो कभी देखी नहीं होगी दोस्तों। और यहाँ पर Photo को आपको एडिट भी नहीं करना, आप देख सकते हैं क्या शानदार Photo edit हुई है दोस्तों। बस आपको कुछ नहीं करना, Photo सेलेक्ट करनी है और दोस्तों उसके बाद में Photo Automatic एडिट हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Photo Automatic एडिट हो चुकी है। या आप देखेंगे ये नाम को यदि आप हटाना चाहते हैं तो यहाँ से हटा भी सकते हैं। अब दोस्तों आपको इसको सेव करना है तो आपको क्या करना है, आपको ऊपर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नीचे आप देख सकते हैं वहाँ पर सेव टू डिवाइस लिखा हुआ है, उस पर क्लिक कीजिएगा। और दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आप डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर Photo यहाँ पर सेव हो चुकी है, इमेज सेव्ड। तो दोस्तों इस तरीके से आप सेव कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको दूसरे स्टाइल में Photo edit करनी है तो दोस्तों आपको कोई सी भी Photo यहाँ पर स्टाइल पर क्लिक करना है। जैसे मैं ये Photo ले लेता हूँ, इस स्टाइल में Photo edit करना चाहूँगा तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसी Photo को वापस और इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे प्रोसेसिंग चालू है और यहाँ पर अपने आप Photo edit हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना, बस आपको क्लिक करना होता है नीचे तीर के निशान पर और Photo अपने आप एडिट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं क्या शानदार Photo edit हुई है दोस्तों। तो इस तरीके से आप बहुत गजब गजब Photo edit कर सकते हैं। दोस्तों सेव करने के लिए आपको ऊपर थ्री डॉट्स पर जाना है, सेव टू डिवाइस पर क्लिक करना है और नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि वो कौन सा ऐप है। तो दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च करना है Photo लैब। दोस्तों आपको Photo लैब सर्च करना है और ऊपर जो सबसे फर्स्ट नंबर पर ऐप आएगा उस पर क्लिक कर देना है और दोस्तों आपको इसको install कर लेना है। install करने के बाद में आपको जैसे मैंने बताया उस तरीके से आप Photo को एडिट कर सकते हैं।